तुलसी का पौधा लगभग हर घर में पाया जाता है। तुलसी का पौधा बुध ग्रह से संबंध रखता है, जो भगवान कृष्ण का ही स्वरूप माना गया है। कई घरों में तुलसी की पूजा भी की जाती है, लेकिन अगर तुलसी सही जगह ना रखी जाए तो इससे जीवन में, परिवार में बहुत ही ज़्यादा अशुभ परिणाम मिलने लग जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे तुलसी से जुड़ी हुई कुछ ऐसी खास बातों के बारे में जो काफ़ी कम लोगों को ही पता रहती हैं और इसी से जीवन पर, परिवार पर बहुत ही ज़्यादा असर भी पड़ता है। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करके जय श्री कृष्ण कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दें, जिससे भगवान श्री कृष्ण की कृपा आप पर हमेशा बनी रहे। छोटा घर होने या बालकनी ना होने या फिर अच्छी धूप के लिए कई लोग तुलसी का पौधा अपनी छतों पर रख लेते हैं और इसीलिए उनके जीवन में दोष उत्पन्न हो जाता है, क्योंकि वास्तु के अनुसार यह बिल्कुल भी शुभ नहीं माना जाता है। अपनी कुंडली में बुध की स्थिति का पता आप जरूर लगा लें कि बुध ग्रह की स्थिति आपकी कुंडली में कैसी है। जिन लोगों का बुध धन से संबंध रखता है और अगर वो लोग तुलसी को छत पर रख लेते हैं तो उन्हें काफ़ी ज़्यादा आर्थिक हानि होनी शुरू हो जाती है, बल्कि ऐसे योग बन जाते हैं कि वह कर्ज में फंस जाते हैं, कर्ज में इतना डूब जाते हैं कि बिल्कुल भी बाहर निकल ही नहीं पाते हैं। इसीलिए भूल कर भी आप अपने घर की छत पर तुलसी का पौधा ना रखा करें। इसके अलावा कुछ और बातों पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर आपने अपने घर की तुलसी छत पर रखी हुई है तो निश्चित रूप से आपके घर की उत्तर दिशा में चींटियां निकलनी शुरू हो जाएंगी या फिर घर की उत्तर दिशा में कहीं ना कहीं दरारें पड़नी भी शुरू हो जाती हैं, जो कि यह दर्शाता है कि अब जीवन में धन की परेशानी होने वाली है। जिन लोगों के घर पर तुलसी का पौधा होता है वहां पर चिड़िया या कबूतर अपना घोंसला बना लेते हैं और इसे ही बुरे केतु की निशानी माना गया है। जो भी लोग छत पर तुलसी रखते हैं आमतौर पर उनकी कुंडली में एक दोष मिलता है जिसे प्राकृत दोष कहते हैं। प्रकृति से जो ऋण या दोष हमें मिलता है उसे प्राकृत दोष कहा जाता है और इसका सीधा संबंध बुध ग्रह से होता है और जिसका बुध खराब हो उसका पता घर की उत्तर दिशा से चलता है। ऐसे में अगर घर की तुलसी को छत पर रख दिया जाए तो बुध की स्थिति और खराब हो जाती है, जिसका असर आर्थिक रूप से पड़ने लग जाता है। और बुध बुद्धि के साथ धन का भी ग्रह माना गया है। बुध को व्यापार का स्वामी माना जाता है, इसीलिए तुलसी के पौधे को कभी भी छत पर ना रखें। तुलसी के पौधे को पूर्व दिशा में भी ना रखें। इसे आप सिर्फ ईशान दिशा या फिर उत्तर दिशा में रख सकते हैं। तुलसी के पौधे को पश्चिम दिशा की तरफ भी रखा जा सकता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि दक्षिण पश्चिम में और दक्षिण में हमेशा श्यामा तुलसी रखी जाती है।
श्यामा तुलसियों में पत्तियां बिल्कुल हरी और बड़ी होती हैं। इसे तुलसा भी कहा जाता है और तुलसा को दक्षिण दिशा में रखने पर वास्तु दोष ज़्यादा होते हैं। अगर आपके पास तुलसी को छत पर रखने के सिवाय कोई और जगह नहीं है तो एक विशेष उपाय जरूर आप कर लें। तुलसी को कभी भी अकेले ना रखें, हमेशा उसे केले के पौधे के साथ ही रखना चाहिए और दोनों पौधों को बिल्कुल साथ में रखना है और इस पर मोली बांध देनी है। इससे आपको वास्तु दोष से हानि नहीं होती है। यानी कि जो भी तुलसी को छत पर रखने से अशुभ प्रभाव पड़ते हैं फिर वो सभी टल जाते हैं। हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे का विशेष महत्व होता है। तुलसी के पौधे को घर में लगाने से शुभ फल की प्राप्ति होती है। तुलसी के पौधे में तमाम गुण होते हैं जो कई तरह के नकारात्मक ऊर्जाओं को दूर करते हैं, वहीं दूसरी ओर नकारात्मक ऊर्जा भी पैदा कर सकते हैं। अगर इन्हें गलत दिशा पे लगा दिया जाए तब यह नकारात्मक ऊर्जा पैदा करते हैं। और Jyotish Shastra के अनुसार तुलसी के पौधे को लगाने की गलत दिशा और इसके इस्तेमाल में की गई लापरवाही के चलते जीवन पर इसका नकारात्मक असर पड़ जाता है। Jyotish Shastra के अनुसार तुलसी के पौधे को और उसकी पत्तियों को एकादशी, रविवार और मंगलवार को भूल कर भी नहीं तोड़ना चाहिए। Vastushastra के अनुसार उत्तर पूर्व दिशा को धन के देवता की कुबेर की दिशा माना गया है। इसीलिए घर की आर्थिक स्थिति में वृद्धि करने के लिए तुलसी को उत्तर पूर्व दिशा में रखना सबसे उत्तम बताया गया है। और अगर आपके घर में Vastushastra से संबंधित या वास्तु दोष उत्पन्न होता है तो उस सब परेशानी से बचने के लिए आपको तुलसी के पौधे को दक्षिण पूर्व दिशा में लगाना चाहिए। और कभी भी अगर तुलसी का पौधा सूख जाए तो उसे नदी या पास के कुएं में डाल देना चाहिए। यदि आप ऐसा ना कर सकें तो पौधे को गमले की मिट्टी में ही दबा देना चाहिए। तुलसी तो सभी के घरों में लगी होती है, तो अब से आप इन सभी बातों का जरूर ही ध्यान रखें। आशा करते हैं आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी। धन्यवाद।